इज्जतनगर मंडल का विद्युत परिचालन विभाग आप सभी लोको पायलट और सहायक लोको पायलट का स्वागत करता है। आज हम जानेंगे Three Phase लोको में किसी ओसीबी यानी कि ऑयल कूलिंग ब्लोअर के कार्य न करने पर की जाने वाली कार्यवाही। Three Phase लोको में ओसीबी ऑयल कूलिंग ब्लोअर एक ऑक्सिलरी मोटर है, जिसका काम ट्रांसफार्मर एवं ट्रैक्शन कन्वर्टर के तेल को ठंडा करना होता है, जिसको सप्लाई ऑक्सिलरी कन्वर्टर वन यानी कि बर वन से मिलती है। गाड़ी कार्य करते समय जब हमारा ऑक्सिलरी कन्वर्टर नंबर वन आइसोलेट हो जाता है तो सारे ब्लोअर अपने आप ऑक्सिलरी कन्वर्टर नंबर दो पर शिफ्ट हो जाएंगे और बाकी का लोड ऑक्सिलरी कन्वर्टर नंबर तीन पर शिफ्ट हो जाएगा। अब अगर ऑक्सिलरी कन्वर्टर नंबर वन के बाद ऑक्सिलरी कन्वर्टर नंबर टू भी फेल हो जाता है तो इससे ये स्पष्ट है कि खराबी OCB-1 या OCB-2 में है। और लोको की स्क्रीन पे यहाँ पे बर वन फेल होने पे इसका कलर बदल जाएगा और जैसे ही बर टू भी फेल होगा तो इसका भी कलर बदल जाएगा और हमारा वीसीबी ओपन हो जाएगा। इस कंडीशन में हमें बारी बारी से दोनों ओसीबी की एमसीबी को ट्रिप करके देखना पड़ेगा कि खराबी किस एमसीबी में है। सबसे पहले हम OCB-1 की एमसीबी जो कि HB1 में लगी है को ट्रिप करेंगे और वीसीबी क्लोज करके देखेंगे। अगर फिर भी हमारा वीसीबी क्लोज करने पर वीसीबी होल्ड नहीं होता है तो OCB-1 की एमसीबी को नॉर्मल कंडीशन में कर देंगे। और अब कॉरिडोर के दूसरी तरफ जाके पुनः OCB-2 की एमसीबी जो कि HB2 में लगी है उसे ट्रिप करेंगे और फिर पुनः वीसीबी क्लोज करके देखेंगे। जिस एमसीबी को ट्रिप कराने से हमारा वीसीबी होल्ड हो जाता है तो हम उसे ट्रिप ही रहने देंगे। अब हमें एक बात का विशेष ध्यान रखना है कि हम जिस भी ओसीबी की एमसीबी को ट्रिप करेंगे तो उससे संबंधित बोगी को रोटेटिंग स्विच एक सौ चौवन जो कि SB1 में लगा है उसके द्वारा संबंधित बोगी को अगर OCB-1 की एमसीबी को ट्रिप किया है तो बोगी वन को और अगर OCB-2 की एमसीबी को ट्रिप किया है तो बोगी टू को आइसोलेट कर देंगे। उसके बाद ही हम अपनी गाड़ी को जहां तक कि हमारा लोड एवं रोड परमिट करता है वहां तक कार्य करेंगे।